क्यूं कराना चाहिए आपको अपने व्यवसाय का इंशॉरंस किसी भी बिजनस का इंशॉरंस होना क्यूं आवश्यक है? ये कैसे काम करता है? आदिकी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी यहां आप जान सकेंगे कि आखिर एक व्यापारी को अपने बिजनस का इंशॉरंस क्यूं कराना चाहिए? आपके उधार चुकाने और भविश्य के लिए सहायक है इंशॉरंस कई छोटे बिजनस करने वाली लोगों को अकसर बिजनस लोन की ज़रूरत पढ़ जाती है पिजनस लोन अगर टाइम पर वापस ना दिया गया तो आपको कई दिक्कतों का सामना करना पड़ता है लेकिन बीमा में आपको ज्यादा पैसे जमा नहीं करने पड़ते बलकि इसमें आपके थोड़ी-थोड़ी पैसे जमा किये जाते हैं जो भविश्य में बड़ी रकम बन जाती है। इन पैसों से आप चाहे तो अपना उधार लिया हुआ पैसा चुका सकते हैं या फिर अपने और अपने परिवार के भविश्य के लिए बचा सकते हैं। आप बच्चों की बढ़ाई, शादे या फिर बिजनस को बढ़ाने के लिए भी कर सकते हैं। इंशॉरंस पर आप कर सकते हैं लोन की मांग। आज के समय में बीमा कमपनियों ने छोटे बड़े बिजनस करने वाले लोगों के लिए कई तरह की बीमा पॉलिसी डिजाइन की हैं। जिसके आधार पर आप अपनी कमपनी का बीमा करा सकते हैं। इस तरह के वीमे में अगर किसी समय व्यापारी की मृत्व हो जाती है, तो बात में व्यापारी के द्वारा बनाए गई नॉमिनी को वीमे का पैसा भी मिल जाता है. इससे आप चाहें, तो लोन की मांग कर सकते हैं, या फिर इसे भविश्य के लिए भी बचा सकते हैं चोटी और अचानक आई मुसीबत के लिए जरूरी है इंशॉरंस कराना इंशॉरंस पॉलिसी के आधार पर आप अपने और आपके परिवार पर भविश्य में आने वाली चोटी चोटी मुसीबतों और जरूरतों से निपट सकते हैं अगर आपको किसी का उधार देना हो या बिजनस का विस्तार करना हो या अचानक आपके व्यापार में किसी तरह का कोई नुकसान या तुरघटना हो जाए या आपके साथ कोई मुसीबत आ जाती है तो आप इंशॉरंस के पैसों से इस से निपढ़ सकते हैं आपके टाक्स को बचाने में सहायगे सही सिना आपने बीमा पॉलिसी के जर्ये टाक्स भी बचाया जा सकता है अगर आप नहीं जानते तो जान लीजिए कि इंशॉरंस के आधार पर हर कोई बीमा पॉलिसीों में डेर लाब तक टाक्स में लाब हासिल कर सकता है इसके बारे में अधिक जानने के लिए आपको टाक्स डिपार्टमेंट से समफर्प करना होगा जहां आप इस बारे में उनसे अधिक जानकारी हासिल कर सकते हैं तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही कैसा लगा आपको वीडियो हमें कॉमेंट करके जरूर बताएगा